मैं के राहुल आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आपके लिए खुशखबरी, राइस स्मार्ट की तरफ से एसएससी का पेड बैच लॉन्च हो चुका है। नाम है एसएससी कंप्लीट सॉल्यूशन बैच। अब ये बैच आप ज्वाइन कैसे करेंगे, तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा गूगल प्ले स्टोर पर। वहां आपको हमारी ऐप डाउनलोड करनी पड़ेगी। सर्च करना है Rise Smart government exam preparation app, download करें और अपने आप को फटाफट से रजिस्टर करें कंप्लीट एसएससी सॉल्यूशन बैच में। और बैच में रजिस्टर करने के साथ ही आप यूज करेंगे एक प्रमोशनल कोड KR500, तो आपको मिलेगा एक इनॉग्रल डिस्काउंट, एक welcome discount. और ये खुशखबरी आप सिर्फ अपने तक ही सीमित मत रखिएगा, अपने दोस्तों के साथ, अपने मित्रों के साथ भी ये खुशियां जरूर शेयर कीजिएगा, उनको भी बहुत अच्छा लगेगा, क्योंकि खुशियां और ज्ञान तो बांटने से बढ़ती है, है ना। तो इनॉग्रल डिस्काउंट KR500, इसके थ्रू जब आप कंप्लीट एसएससी सॉल्यूशन बैच को ज्वाइन करेंगे तो आपको एक अच्छी खासी चेहरे पे मुस्कान लाने वाली डिस्काउंट मिलेगी। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी अपने दोस्तों के साथ, अपने प्रियजनों के साथ, मित्रों के साथ शेयर कीजिए। और अब बढ़ते हैं हम अपने बायोलॉजी मैराथन की क्लास की तरफ। और पहला सवाल जो हमारे सामने है वो कुछ कैटरपिलर से संबंधित है, इल्ली से। ठीक है, तो देखिए क्या कहता है, जब इल्ली यानी कैटरपिलर खाली जगह नामक अपने जीवन चक्र के अगले चरण में प्रवेश करने के लिए तैयार होता है तो यह खुद को संभालने के लिए पहले एक जाल बुनता है अपने चारों तरफ। तो वही कह रहा है कि वो जो जीवन चक्र का वो जो अवस्था है, वो कौन सी ऐसी अवस्था है जिसमें कैटरपिलर एंटर करने से पहले अपने चारों तरफ एक वेव जो है वो बुनता है, एक जाल बुनता है। तो when the caterpillar is ready to enter the next stage of its life cycle called खाली जगह, it first spins a web to support itself, है ना। तो जल्दी से बताइए, क्या ये हमारा ओवम है या फिर क्या है ये इनिशियल ककून है, प्यूपा है या डिलेड ककून है, है ना। डिम्ब है, आरंभिक ककून है, प्यूपा है या विलंबित ककून है, क्या है? तो देखिए हिंट के लिए आपको यहां दिया है, ये हमारा एक इन कह लो कि मॉथ है, वैसे तो आप इसको बटरफ्लाई भी समझ लीजिए। तो ये पहले पत्तियों पर इसने अंडा दिया, वैसे ये सिल्क मॉथ की हम बात कर रहे हैं, सिल्क और इंसेक्ट की। तो इसने ये एग दिया मलबेरी के ऊपर, है ना, सिल्क वॉर्म, इसने मलबेरी लीफ के ऊपर एग दिया, एग से पहले लार्वा निकला। अब लार्वा अपने आप को प्यूपा स्टेज में लेके जाता है, लेकिन प्यूपा स्टेज में लेके जाने से पहले अपने चारों तरफ क्या होता है, एक सिल्क का थ्रेड बनाता है और उससे अपने आप को घेर लेता है। तो इस स्टेज को हम कहते हैं कोकून। और सिल्क जो निकाली जाती है वो इन्हीं कोकून से निकाली जाती है, यानी ये जो कोकून बनते हैं इतने छोटे से इतने बड़े तक हमारे छोटे छोटे सफेद अंडे जैसे दिखते हैं, बहुत पतले पतले थ्रेड से बने होते हैं, देख के नहीं लगेगा थ्रेड, तो उसको गर्म पानी में उबाला जाता है, सारे प्यूपा सारे लार्वा मर जाते हैं, फिर जाके वो सिल्क निकलता है। तो समझ लीजिए सिल्क बनाने के लिए कितने सारे सिल्क के लार्वा या प्यूपा को मारा जाता है, तब जाके सिल्क थ्रेड निकलता है। फिर उसको अलग-अलग कलर में रंगते हैं, फिर अलग-अलग डिजाइन के कपड़े तैयार किए जाते हैं, बड़े महंगे होते हैं और हम सभी उसे पहनते हैं। तो सही आंसर अब इसका क्या है? तो सही आंसर हमारा हो गया प्यूपा, है ना। लार्वा से जब ये प्यूपा के स्टेज में जाता है तब वो अपने चारों तरफ एक जाल सा बुनता है। बहुत सुंदर। अगला सवाल इसी से संबंधित वापस सिल्क वॉर्म के कैटरपिलर से कि caterpillars secrete fibre made of. तो अभी हमने देखा कि कैटरपिलर क्या करता है, अपने चारों तरफ, है ना, लार्वा जो है जब वो प्यूपा स्टेज में जाता है तो अपने चारों तरफ एक थ्रेड का एक जाल सा बनाता है। वो थ्रेड जो है वो किस मटेरियल का बना हुआ है, यानी सिल्क का जो धागा है जिससे सिल्क के कपड़े बनाए जाते हैं वो किस चीज का बना हुआ है? क्या ये प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट है, फैट है या सेल्यूलोज है? क्या है? प्रोटीन, कार्बोहाइड्रेट, वसा या सेल्यूलोज? तो भाई ये हमारा है प्रोटीन। तो सिल्क का थ्रेड ये भी प्रोटीन है, जो गर्म देने वाले स्वेटर बनाए जाते हैं उसका जो थ्रेड है, यानी जो भेड़ से या खरगोश से इन सबों से निकाले जाते हैं उससे हमें गर्म कपड़े बनाए जाते हैं, वुलन, उसका भी जो थ्रेड है वो भी प्रोटीन है। ठीक है, तो ये सभी क्या है हमारे, तो प्रोटीन के बने हुए हैं। ओके, तो ये हमारा है सिल्क प्रोटीन, जिसे हम कहते हैं सिल्क प्रोटीन। ओके, और केमिकल नाम इसे हम कहें तो ये हमारा है फिब्रोइन, जिससे हमारा सिल्क थ्रेड बना हुआ होता है। ठीक है, अगला सवाल को विटीकल्चर के रूप में जाना जाता है, इनमें से कौन सा ऐसा प्रक्रिया है जिसे हम विटीकल्चर के रूप में जानते हैं? क्या growing vegetables, flowers and fruits ये हमारा विटीकल्चर कहलाता है? फीस फिश ब्रीडिंग क्या ये कहलाएगा? सिल्क वॉर्म रियरिंग ये कहलाएगा, या ग्रेप्स कल्टीवेशन, है ना। आजकल देख रहे हैं ना, हरे और काले अंगूर मार्केट में छाए हुए हैं, है ना, तो उनको भी कहीं कल्टीवेट तो किया जा रहा है। तो इसमें से किसको हम विटीकल्चर के नाम से जानते हैं? देखो सब्जियां, फूल और फल उगाना, तो इसे हम सब कुछ, तो इसे हम हॉर्टिकल्चर कह देते हैं। ठीक है, मछली का ब्रीडिंग करना, उसका पालन करना, तो इसे हम पिसीकल्चर कह देते हैं। एक्वाकल्चर से कई बार कंफ्यूज होते हैं। एक्वाकल्चर में क्या होता है, सिर्फ जीव मतलब सिर्फ जानवर ही नहीं, वहां पर पौधे भी आ जाते हैं, यानी सिर्फ फ्लोरा ही नहीं फौना, यानी कि जलीय जीव और जलीय पादप जो हमारे कमर्शियल यूज के लिए आते हैं, उन सभी को पैदा करना, उनकी मार्केटिंग करना, उससे पैसे बनाना, ये सारा एक्वाकल्चर के अंदर आ जाता है। लेकिन मछली की बात स्पेशली हो रही है तो मछली को हम पाइसेस कहते हैं, इसलिए उससे पीसी कल्चर। रेशम कीट पालन का, चलिए ये क्वेश्चन में भी रेशम कीट यानी सिल्क वॉर्म आ गया, पहले क्वेश्चन में भी सिल्क वॉर्म था, दूसरे क्वेश्चन में भी सिल्क वॉर्म, तीसरे क्वेश्चन में भी सिल्क वॉर्म। तो सिल्क वॉर्म को पालन, तो ये हमारा क्या कहलाता है, ये कहलाता है सेरीकल्चर। बहुत अच्छा, सेरीकल्चर। और अंगूर की खेती ये हमारा कहलाता है विटीकल्चर। और वह मुख्यतः अंगूर की खेती के विटीकल्चर के एस्पेक्ट में अगर हम देखें तो अंगूर की खेती जो है वो वाइन तैयार करने के लिए उस पर्पस से किया जाता है, तो हम उसे विटीकल्चर कहते हैं। ठीक है, इसी तरह से जब मधुमक्खी पालन होता है उसे हम एपीकल्चर कहते हैं। ओके, चलिए, तो हमारा इसमें क्या हो गया, अंगूर की खेती। इसलिए आप देखोगे कि जो शराब है उसे कई बार लोग है ना मजाकिया भाषा में कहते हैं कि अंगूर की बेटी है, तो उससे ही बनाया गया है। Next, which of the following sets of unicellular, इनमें से कौन सा ऐसा एक सेट है, एक ऐसा समूह है जो एक कोशिकीय है, एक ही कोशिका का बना हुआ है? अंडाणु और शुक्राणु, अंडाणु और युग्मज, शुक्राणु और भ्रूण, युग्म, युग्मज और भ्रूण, है ना, एग और स्पर्म, एग और जाइगोट, स्पर्म और एम्ब्रियो, जाइगोट और एम्ब्रियो। तो हमें मालूम है एग फीमेल में होता है, ठीक है, फीमेल का सिंबल इस तरह से लेते हैं, स्पर्म मेल में होता है, और ये दोनों ही एक कोशिकीय होते हैं, एक ही कोशिका का बना होता है। और दूसरी खासियत, इनमें जो क्रोमोजोम्स की संख्या होती है वो आधी होती है, तो आधी आधी मिलकर पूरा हो जाता है। यानी जब आ, मेल की, की तरफ से स्पर्म और फीमेल की तरफ से एग आता है, है ना, तो 23 क्रोमोजोम स्पर्म में, 23 क्रोमोजोम एग में मिलकर फिर से बन जाते हैं 46 क्रोमोजोम, जो हम इंसानों के शरीर में उपस्थित होता है। ठीक है, तो हमारा सही आंसर फिर हो गया एग और स्पर्म, है ना। जायगोट हमारा एक से ज्यादा कोशिकाओं का है, है ना, एम्ब्रियो एक से एक से ज्यादा कोशिकाओं का है। तो अगर यह पूछा जाता है इनमें से कौन सा ऐसा सेट है जो एक कोशिकीय नहीं है, तब हमारा ऑप्शन नंबर 4 बनता, क्योंकि जायगोट और एम्ब्रियो ये दोनों ऐसे हैं जो एक कोशिका से नहीं है, ये ना मल्टी सेल्यूलर है, एक कोशिका से सिर्फ एग और स्पर्म है। बहुत सुंदर। अगला सवाल, हीमोग्लोबिन की कमी के कारण निम्न में से कौन सा रोग होता है? Which of the following diseases is caused due to deficiency of haemoglobin, है ना, आरबीसी, हीमोग्लोबिन होता है। हीमो, एक हीमोग्लोबिन मॉलिक्यूल चार ऑक्सीजन मॉलिक्यूल को हमारे ब्लड में कैरी करता है और बॉडी के अलग-अलग पार्ट्स तक यानी टिश्यूज तक पहुंचाता है, है ना, पार्ट्स कह दिया, टिश्यूज है, ठीक है। तो खून की कमी, हीमोग्लोबिन की कमी मतलब खून की कमी, और खून की कमी को हम क्या कहते हैं? एनीमिया, ठीक है। तो सही आंसर इसका क्या हो गया? एनीमिया। तो सही खान पान, जैसे अभी मार्केट में चुकंदर अवेलेबल है, चुकंदर का जूस ये सब पीजिए तो इससे हमारा खून बढ़ेगा। हरे पत्तीदार सब्जियां, खासकर अगर हम पालक खाते हैं तो उसमें भी आयरन की मात्रा ज़्यादा होती है। आयरन की मात्रा जब हमें मिलेगा तो हीमोग्लोबिन ज़्यादा बनेगा। क्यों? क्योंकि हीमोग्लोबिन में जो मेटल प्रेजेंट होता है वो मेटल हमारा है आयरन। तो अच्छी क्वांटिटी हीमोग्लोबिन की बनने के लिए हमारे शरीर में आयरन की उपस्थिति जरूरी है। कच्चे केले की सब्जी खा सकते हैं, उसमें भी आयरन की अधिक मात्रा उपस्थित होती है। अब देखो पुराने जमाने के, थोड़े से थोड़े से पुराने जमाने, यानी हम अपने दादी के काल की बात करें तो उस समय ना जल्दी महिलाओं को या पुरुषों को भी एनीमिया नहीं होता था, हीमोग्लोबिन की कमी नहीं होती थी, क्योंकि उस समय जो खाना बनाया जाता था लोहे की कढ़ाई में बनाया जाता था। सब्जी भली देखने में अच्छी न दिखती हो, क्योंकि लोहे की कढ़ाई में बनाने की वजह से क्या होता था, उसमें ना बहुत सारा आयरन मिक्स हो जाता था सब्जी बनाते बनाते, और उसका रंग पड़ जाता था काला। तो देखने में अच्छा नहीं लगता था, लेकिन लोहे यानी आयरन की अच्छी खासी मात्रा उस सब्जी में बर्तन की वजह से मिल जाती थी। और जब उस सब्जी को खाया जाता था तो कभी भी परिवार के किसी भी सदस्य को आयरन की कमी की वजह से हीमो मतलब एनीमिया का तो शिकार नहीं होते थे। आज के डेट में भी जो लोग मेहंदी लगाते हैं अपने बालों में, क्या वो मेहंदी आप स्टील के बर्तन में फुलो के छोड़ते हो, घोल के छोड़ते हो? जी नहीं, आप उसे किसमें घोलते हैं? लोहे के बर्तन में। आप ऐसा कीजिए, एक बार स्टील के बर्तन में और लोहे के बर्तन में आप साथ मेहंदी घोलकर छोड़ दीजिए। सुबह आप क्या देखेंगे कि जो स्टील के बर्तन में मेहंदी था अभी भी हरा है, लेकिन जो लोहे के बर्तन में मेहंदी घोल के रखी गई थी वो काली पड़ गई है। क्यों काली पड़ गई है? क्योंकि उसमें वो लोहा मिक्स हो गया है। जिस लोहे के बर्तन में रखा गया था उसमें से आयरन उस मेहंदी के सॉल्यूशन के साथ, घोल के साथ मिल गया, इसकी वजह से वो काली पड़ गई है। ठीक है, तो लोग उस मेहंदी से बाल को रंगते हैं, ज़्यादा काला थोड़ा सा लगता है। अगर हम स्टील वाले बर्तन से करेंगे तो वो हमारा बाल जो है काला, ज़्यादा डार्क ब्लैक होने की वजह की जगह वो थोड़ा सा क्या हो जाएगा, रेडिश ब्राउन हो जाएगा, नहीं तो इस तरह से। तो ध्यान में रखें कि लोहा पुराने जमाने के लोगों को इसलिए कभी भी खून की कमी नहीं होती थी, लेकिन आजकल ये बड़ा कॉमन हो गया है। मलेरिया, मलेरिया मच्छरों के काटने से फैलता है, ध्यान में रखिएगा, मलेरिया मच्छरों के काटने से नहीं होता, मच्छरों के काटने से मलेरिया फैलता है। ये बेसिकली एक प्रोटोजोआ है जिसका नाम है प्लाज्मोडियम, उसकी वजह से मलेरिया होता है। तो मलेरिया क्या है? प्लाज्मोडियम जो एक प्रोटोजोआ है, प्रोटोजोआ है, इसकी वजह से होता है और इसको फैलाता है फीमेल मॉस्किटो। तो फैलाता है नहीं कहना चाहिए, फैलाती है फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो, है ना, फीमेल एनोफिलिस मॉस्किटो। हैजा ये जीवाणुओं की वजह से होता है, दूषित पानी वगैरह पीने से होता है। रेबीज किसी भी एनिमल, खासकर बंदरों के, कुत्तों के काटने से होता है, वायरल जो है डिजीज है ये। लेकिन ये किसी ऐसे, है ना, कैनाइंस के काटने से होता है। कैनाइन से मतलब जिसके जैसे दांत लंबे होते हैं ड्रैकुला की तरह, तो वो ज़्यादातर हमारे आसपास ऐसे कौन से एनिमल्स होते हैं, तो कुत्ते होते हैं, बंदर होते हैं, बिल्ली होते हैं, तो इन सबों के काटने से रेबीज होने के चांसेस हैं। इसे हम हाइड्रोफोबिया के नाम से भी जानते हैं, यानी जिसके अंदर रेबीज के वायरस हैं उनको पानी से डर लगता है, इसलिए उसको हाइड्रोफोबिया के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, तो सही आंसर इसका एनीमिया हो गया। हमारा अगला सवाल, स्वाद संबंधी अभिग्राहक मानव शरीर के किस अंग में होता है? Which part of the human body are the taste receptors located? स्वाद हमें कहां से मिलता है? बिल्कुल सही, बहुत आसान सा है। स्वाद हमें कहां से मिलता है? तो स्वाद हमें मिलता है जीभ से, है ना, जीभ से। लेकिन थोड़ा बहुत रोल जो है नाक का भी है। मेन तो स्वाद जीभ ही लेता है, लेकिन आप देखो कभी हमें सर्दी जुकाम बहुत ज्यादा हुआ रहता है तो स्वादिष्ट से स्वादिष्ट खाने का भी स्वाद हमें नहीं मिलता, लेकिन हमारे परिवार के दूसरे सदस्य बड़े स्वाद लेके खा रहे होते हैं, लेकिन जिन्हें सर्दी जुकाम हुआ रहता है उनको ज्यादा स्वाद नहीं पता चलता। क्यों? क्योंकि हम उसको स्मेल नहीं कर पा रहे हैं। सर्दी जुकाम की वजह से हमारा नाक बंद है काफी ज्यादा, हम उसको सही से स्मेल नहीं कर पा रहे, तो हमारा ब्रेन जो है ना उस स्मेल की वजह से जो एक्टिवेट होता है और फिर वो हमारे टेस्ट बड्स को एक्टिवेट करते कि हाँ भाई बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, ये इसका मतलब खाने का स्वाद अच्छा होगा। तो हमारे टंग्स के ऊपर जो टेस्ट बड्स हैं वो एक्टिवेट होते ज़्यादा मात्रा में, ज़्यादा संख्या में। फिर हम जब उसको खाते तो हमें उसका ज़्यादा स्वाद आता है। ठीक है, लेकिन अल्टीमेटली नाक से खुशबू लेकर ब्रेन को पहुंचाते हैं मैसेज, ब्रेन फिर टंग के टेस्ट बड्स को एक्टिवेट करता है, जो नहीं हो पाता तो इसलिए स्वाद बहुत कम मिलता है और हमें सर्दी जुकाम में इसलिए बहुत अच्छा स्वाद पता नहीं चलता है। ठीक है, तो सही आंसर इसका हो गया जीभ। अगले सवाल की तरफ, the actual path of urine in the human body is, हमारे शरीर में यूरिन जो है किन किन रास्तों से होकर जाता है, ये रास्ते आपको बताने हैं। तो हमें मालूम है कि ये सबसे पहले क्या होता है, एक बीन शेप किडनी होता है, किडनी के बाद ये हमारा यूरेटर होता है, है ना, यूरेटर के बाद यहाँ हमारा क्या होता है, ये यूरिनरी ब्लैडर, और ये फिर हमारा होता है यूरेथ्रा। तो इस तरह से ये हमारा बाहर यूरिन जो है आ जाता है, किडनी में बनता है और किडनी के बाहर आ जाता है। तो सबसे पहले किडनी होगा। चलो चारों ही ऑप्शन में सबसे पहले किडनी है। किडनी के बाद ये जो ट्यूब जैसा स्ट्रक्चर है इसे हम क्या कहते हैं, ये है यूरेटर या फिर मूत्र नली। तो किडनी, किडनी के बाद यूरेटर, तो आपका ऑप्शन वन ही सही हो गया, क्योंकि किडनी के बाद यूरिनरी ब्लैडर नहीं होगा। यूरिनरी ब्लैडर है ये गोल सा, ये यूरिनरी ब्लैडर है और ये मुंह जिसके थ्रू यूरिन हमारे शरीर से बाहर जाता है, यूरेथ्रा कहते हैं। तो किडनी के बाद यूरेथ्रा नहीं आना है, तो फिर ऑप्शन नंबर हमारा वन सही हो गया। Kidney, ureter, urinary bladder and then urethra से फाइनली यूरिन हमारे शरीर के बाहर आ जाएगा। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन धानी पशु यानी मार्सुपियल का उदाहरण है? Which of the following is an example of marsupial. Marsupials हम उसे कहते हैं, ये ऐसे जीव होते हैं जिसके बच्चे जब जन्म लेते हैं वो अविकसित बच्चे होते हैं। जैसे कंगारू देखो, ये हमारे से भी ज्यादा लंबे और बड़े होते हैं, लेकिन इनके जो बच्चे जन्म लेते हैं उनका साइज ऐसा होता है कि आप उस बच्चे को अपनी हथेली पर रख सकते हो, इतना छोटा होता है। ठीक है, तो ये पूर्ण विकसित नहीं होता। यहां पर एक मैंने कोशिश की आपको दिखाने के लिए, देखिए इसके शरीर में प्राकृतिक तौर पर एक पॉकेट सा बना हुआ है जिसमें यह बच्चा घुसने की लगातार कोशिश कर रहा है, लेकिन ये बड़े सधे हुए होते हैं। जहां इन्हें मान, मान लो ये बच्चे ना इस पॉकेट से बाहर निकल के आसपास घूम रहे होते हैं, खाना खा रहे होते हैं, और अगर इन्हें खतरे का थोड़ा सा भी एहसास होता है तेजी से दौड़ते हुए आते हैं, जंप लगाते हैं और सीधा अपनी मां के इस पॉकेट के अंदर घुस जाते हैं। और इसी पॉकेट के अंदर ही इनका स्तन यानी कि मेमोरी ग्लैंड प्रेजेंट होता है और वहीं से बैठकर बच्चा दूध पीता रहता है। ठीक है, तो ये कौन सा जानवर है भाई? तो ये है कंगारू। तो सही आंसर हमारा हो गया कैंगारू। और कैंगारू ऐसा है जिसे हम मार्सुपियल्स के नाम से जानते हैं। और कैंगारू जो है ये मुख्यतः ऑस्ट्रेलिया के अंदर पाया जाता है, इसलिए आप देखेंगे ऑस्ट्रेलियन टीम को, चाहे क्रिकेट टीम हो, फुटबॉल टीम हो, उन सबों को कैंगारूज कह के हम जो हमारे मीडिया के लोग हैं उसे कंगारू कहते हैं। तो कंगारू किस टीम को कहा जाता है? ऑस्ट्रेलियन टीम को, क्योंकि कंगारू ऑस्ट्रेलिया के अंदर बहुतायत में पाया जाता है प्राकृतिक रूप से। ठीक है, चलिए अगला सवाल अब हमारा क्या है, किसके कारण खसरा की बीमारी होती है? क्या ये वायरस यानी कि विषाणु है, है ना, वायरस यानी कि विषाणु, है ना, कवक, बैक्टीरिया यानी कि जीवाणु, ठीक है, बैक्टीरिया भी लिखा मिल सकता है, जीवाणु या अमीबा। तो वायरस है, फंगस है, बैक्टीरिया है या अमीबा है, किसकी वजह से हमें खसरा की बीमारी होती है? बच्चों में खासकर ज्यादा होता है तो खसरे का टीका वगैरह लगाया जाता है। तो ये हमारा क्या है, एक वायरस जनित बीमारी है। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सी छूत की बीमारी है? Which of the following is a contagious disease, है ना। इनमें से कौन सा एक ऐसा डिजीज है जो कंटेजियस है, यानी छूत की बीमारी है। That means कि एक दूसरे को छूने से फैलता है, या अगर बीमार व्यक्ति का कपड़ा या उसने जो टॉवल यूज किया उसको अगर हमने यूज कर लिया तो उससे हमें बीमारी हो सकती है। ऐसी बहुत सारी चीजें हैं, है ना। तो क्या ये क्षय रोग है, दमा है, स्ट्रोक है, स्ट्रोक मतलब हार्ट अटैक टाइप, है ना। तो क्या ये टीबी है, अस्थमा है, स्ट्रोक है या डायबिटीज है? कौन सा ऐसा बीमारी है जो कि छूत का रोग है? तो ये हमारा क्या है, क्षय रोग यानी टीबी, ट्यूबरक्लोसिस, है ना। दमा जिसको है तो ऐसा नहीं कि दमा जिसको है वो अस्थमा, वो दूसरे को भी अस्थमा हो जाएगा, ऐसा नहीं है। स्ट्रोक अगर एक को लग रहा है उसको छू लिया तो हमें भी स्ट्रोक लगेगा, ऐसा नहीं है। डायबिटीज के पेशेंट को अगर हमने छू लिया, उसके साथ हमने खाना खा लिया या उसके द्वारा यूज किए गए टॉवेल को यूज कर लिया तो हमारे अंदर ये सब बीमारियां नहीं फैलती। लेकिन टीबी ये फैलती है, ट्यूबरक्लोसिस, जो एक जीवाणु जनित रोग है, बैक्टीरिया के द्वारा होता है। अंडे की जर्दी यानी पीला वाला भाग में कौन सा 90% से अधिक विटामिन होता है ना? कौन सा विटामिन पीले वाले भाग में 90% से भी ज्यादा होता है, सबसे ज्यादा विटामिन उसमें होता है। क्या ये विटामिन बी ट्वेल्व है, विटामिन के है, विटामिन सी है या विटामिन ए है? विटामिन ए की कमी से हमें रतौंधी, नाइट ब्लाइंडनेस होती है। ये गाजर और ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स वगैरह खाने से मिलता है। विटामिन सी, इससे स्कर्वी यानी कि ब्लीडिंग गम्स की प्रॉब्लम होती है अगर इसकी कमी हो जाए तो। इसका जो बेहतर स्रोत है वो हमारा है कोई भी सिट्रस फ्रूट्स यानी जैसे लेमन, नींबू है, संतरा है, मौसमी है, या इसका बेस्ट स्रोत जो है, जो सोर्स है वो है आंवला, ठीक है। विटामिन के है ना, राइस ब्राइन ऑयल और इस तरह से अंकुरित चीजों को, अनाजों को खाने से हमें मिलता है। और विटामिन के, इसकी कमी से रक्त का जो थक्का बनता है, यानी जैसे हमें कहीं कटफट लग गया किसी वजह से तो ब्लीडिंग होती है, तो ब्लड क्लॉट होता है ना वहां पर, तो ब्लड क्लॉटिंग टाइम बढ़ जाता है अगर विटामिन के की कमी हो जाए तो, ठीक है। तो विटामिन के की कमी से ब्लड क्लॉटिंग टाइम बढ़ जाएगा, रक्त का थक्का बनने का समय बढ़ जाएगा, तो इससे हमारे शरीर में खून का ज्यादा लॉस हो जाएगा अगर डीप कट हो गई तो। विटामिन बी ट्वेल्व, इसे हम साइनोकोबालामाइन भी कहते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व के अंदर जो मेटल उपस्थित होता है ये हमारा कोबाल्ट होता है, और इससे हमारे, इसकी कमी से हमारे शरीर में खून की कमी होने लगती है, जिसे हम पर्नीसियस एनीमिया के नाम से जानते हैं, यानी रक्त अल्पता होता है। और ये ऐसा एनीमिया है जिसको अच्छे खान पान से आप दूर कर सकते हैं। तो विटामिन बी ट्वेल्व जो मुख्यतः मिलता है, ये मिलता है नॉन वेज खानों से। अगर वेजिटेरियन खानों की बात करें तो मुख्यतः ये दही में होता है, थोड़ा बहुत दूध में या पनीर में मिल सकता है, लेकिन मुख्यतः दही में होता है। तो विटामिन बी ट्वेल्व एक ऐसा विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का सदस्य है जो हमारे शरीर के लीवर में स्टोर रह सकता है। Otherwise vitamin B twelve, vitamin B complex का कोई भी सदस्य वो हमारे शरीर में स्टोर नहीं होता, जमा नहीं होता। वो सभी जल में घुलनशील होते हैं, वाटर सॉल्युबल होते हैं और हमारे यूरिन से शरीर के बाहर निकल जाते हैं। विटामिन बी ट्वेल्व इसका एक अपवाद है, एक एक्सेप्शन है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स का सदस्य होने के बाद भी ये हमारे शरीर में जमा रहता है और ये कहाँ जमा रहता है तो हमारे लीवर यानी यकृत में। तो अब इस सवाल का जवाब हमारा क्या हो गया, विटामिन बी ट्वेल्व, क्योंकि ये बताया कि नॉन वेज में ही उपस्थित होता है, लीवर, किडनी, अंडा, इन सबों में। ठीक है, इसके अलावा वेजिटेरियन स्रोत की बात करें तो दही आपको अत्यधिक मात्रा में लेना पड़ेगा, दूध और पनीर का सेवन भी आपको लगातार करना पड़ेगा। नेक्स्ट है, मछली में मौजूद राइबोफ्लेविन, ये भी एक विटामिन है, है ना। राइबोफ्लेविन क्या है, विटामिन को इनमें से किसी एक विटामिन के रूप में भी जाना जाता है। तो बताइए, मछली में एक विटामिन मौजूद है, उसका केमिकल नेम लिखा है इसने राइबोफ्लेविन, तो इसमें कौन सा है, क्या ये विटामिन के है, सी है, बी टू है या बी ट्वेल्व है? तो जी हां दोस्तों, इसका नाम क्या है, विटामिन बी टू। बी टू को हम राइबोफ्लेविन के नाम से जानते हैं। और अगर इसकी कमी होती है तो हमारे होठों के, मुंह के दोनों कोनों पर, होठों के कोनों पर इस तरह से सफेद सफेद दाग आने लगता है। थोड़ा कंडीशन और बड़ा होता है तो ये घाव जैसा हो जाता है और हमारे लिए मुंह फिर खोल पाना पूरा बहुत मुश्किल होता है, क्योंकि जब हम मुंह खोलते हैं तो यहाँ पर स्ट्रेस होता है, यहाँ घाव है, आप खोलेंगे तो ये क्या होगा, पेन होगा, यहाँ पे दर्द होगा, दरारें पड़ने लगेंगी, क्रैक होगा, ब्लीडिंग भी हो सकता है। ठीक है, तो ये हमारा कहलाता है fissuring at the corners of the mouth. इसे हम सिंपली ऐसे कहते हैं चिलोसिस, है ना, क्या कहते हैं इसे, चिलोसिस। तो व्हाइट व्हाइट सा ऐसा कॉर्नर्स ऑफ द माउथ पे आ जाता है, काफी खतरनाक होता है, लेकिन सही खान पान अगर हम रखेंगे तो हमारा ये भी ठीक हो जाएगा। अगला सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर स्तनपायी है? स्तनपायी यानी मैमल्स है, यानी जिसके शरीर में स्तन उपस्थित होता है, स्तन की मदद से वो अपने नवजात शिशु को दुग्धपान कराते हैं, यानी दूध पिलाते हैं, है ना। थ्री इडियट देखा है ना, है ना, ये मिलिए इनसे, ये हमारे नेताजी, है ना, इनके पास स्तन है, लेकिन वो बेसिकली धन कहना चाहता है, लेकिन वो थोड़ा सा, है ना, तो वो भी ये बताना चाह रहा है कि रट्टा मार करके कुछ नहीं होगा, दिमाग लगा के पढ़ना है। रटने से क्या होगा, आपने सिर्फ रट लिया, लेकिन अगर उसमें थोड़ा सा भी कुछ बदलाव कर दिया, आप उस बदलाव को नहीं समझ पाएंगे, तो रटंत विद्या जो है खतरनाक है, हमें समझना भी है फिर उसको याद करना है। ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा जानवर स्तनपायी है? बुलफ्रॉग, भारतीय मेढक, कछुआ, एनेलिड या वेल। तो यहां हमारा वेल एक मैमल है, तो ध्यान में रखिएगा कि वेल, डॉल्फिन्स ये मछलियों की तरह पानी में जरूर हमें दिखते हैं, लेकिन ये स्तनपायी हैं, यानी हमारे भाई बंधु हैं, हम भी स्तनपायी हैं, ये भी स्तनपायी हैं, ये भी हमारी तरह बच्चों का जन्म देते हैं। बाकी की जो मछलियां हैं ना वो अंडे देते हैं, ये बच्चे पैदा करते हैं और अपने बच्चों को दूध पिलाते हैं। ठीक है, तो ये हमारा सही आंसर इसका है। रेगिस्तानी क्षेत्र में किस प्रकार की वनस्पति सामान्य रूप से पाई जाती है? What type of vegetation is commonly found in the desert region? Desert region, रेगिस्तानी क्षेत्र। तो आप ध्यान देंगे कि तो वहां तो बहुत बड़े बड़े या ऊंचे पौधे नहीं मिलते हैं, बहुत rarest of the rare condition को जैसा मिलता है, नहीं तो झाड़ी नुमा या नीचे जो है ना सिर्फ कैक्टस, नागफनी, ऐसे पौधे वहां पर ज्यादा मिलते हैं। वो वहां के लिए अनुकूलित हैं क्योंकि वो अपने पत्तों को कांटों में रूपांतरित कर चुके होते हैं। तो पत्ते तो फोटोसिंथेसिस करते हैं, प्रकाश संश्लेषण करते हैं अपने अंदर क्लोरोफिल की उपस्थिति की वजह से, तो वो अब रूपांतरित हो गए हैं कांटों में। तो वो कांटे तो अब फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनका सरफेस एरिया बहुत कम है, ज्यादा सूर्य प्रकाश को, सनलाइट को एब्जॉर्ब नहीं कर पाएंगे। तो वहां क्या होता है, स्टेम अपने आप को मॉडिफाई करता है फिर तो स्टेम रूपांतरित होता है, उसके अंदर क्लोरोफिल आ जाता है, तो उसके जो स्टेम है, जो तना है, वो हरे रंग का हो जाता है। अब ये फोटोसिंथेसिस करता है। ठीक है, तो ये अनुकूलन है नागफनी का, कैक्टस का रेगिस्तानी इलाकों में सरवाइव करने के लिए, जहां पर तापमान बहुत ज्यादा होता है, सनलाइट बहुत ही एक्सट्रीम होता है और पानी बहुत ही कम होता है। ठीक है, तो बताइए क्या वो हर्बीसियस होता है, बुशी होता है, क्लाइंबर्स होता है, ट्री होता है? क्या ये घास जैसा होता है, झाड़ी नुमा होता है, बेल होती है या बड़ी वृक्ष होती हैं? तो ऑब्वियसली ये झाड़ी नुमा होती हैं, है ना। घास तो बहुत नीचे जो जमीन से बिल्कुल सटा हुआ है, झाड़ीनुमा जो थोड़ा सा ऊपर हमारे घुटने तक या कमर तक आता है झाड़ीनुमा कहलाता है। उससे बड़ा अगर हो जाता है तो हम उसे ट्री या पेड़ के रूप में कहते हैं। तो बेलें भी नहीं है जो लतरती रहती हैं इसके ऊपर, वैसा भी नहीं है। चलिए नेक्स्ट है, इनमें से कौन सा मांसाहारी पादप है? मांसाहारी पादप, और देखिए पादप लेकिन मांसाहारी। अब देखिए फंगस भी एक पादप है, लेकिन वो क्या होता है, खुद खाना नहीं बना सकता, तो क्यों नहीं बना सकता? तो वजह यह है कि फंगस के अंदर क्लोरोफिल नहीं होता, जो ग्रीन पिगमेंट होना चाहिए सोलर एनर्जी को ट्रैप करके उससे फोटोसिंथेसिस करके केमिकल एनर्जी के रूप में स्टोर करने का जो तरीका है, तो उसके लिए क्लोरोफिल चाहिए। सोलर एनर्जी को मेनली ट्रैप करने के लिए वो फंगस में नहीं होता, बट इनमें तो है। ये जो भी आप देख रहे हैं सामने ग्रीन है, लेकिन फिर भी ये मजबूर हैं। क्यों मजबूर हैं? तो ये फोटोसिंथेसिस करके तो देखो कार्बोहाइड्रेट बनाते हैं। प्रकृति ने सभी पादपों के अंदर प्रोटीन बनाने का जो रॉ मटेरियल है, यानी कि रॉ मटेरियल क्या है, तो रॉ मटेरियल है हमारा एमिनो एसिड्स। तो एमिनो एसिड्स सभी प्लांट्स के अंदर प्रकृति ने दिए हुए हैं। और कितने एमिनो एसिड्स की हमें दरकार होती है, जरूरत होती है, हमें नीड है 20 एमिनो एसिड की, चाहे हम प्लांट्स की बात करें, एनिमल्स की बात करें, किसी भी तरह के एनिमल्स, किसी भी तरह के प्लांट्स, छोटे बड़े मझोले, किसी भी साइज की बात करें, ठीक है। और एनिमल्स की बात करें तो चाहे वो टू फुटेड हो, फोर फुटेड हो, रेंगने वाले हो, दौड़ने वाले हो, चलने वाले हो, उड़ने वाले हो, कोई सा भी हो, उन सभी में 20 एमिनो एसिड्स की जरूरत पड़ती है सभी तरह के प्रोटीन्स को बनाने के लिए। तो पादपों में ये सभी 20 एमिनो एसिड्स उपस्थित होते हैं, लेकिन कुछ पादप ऐसे हैं जिनमें 20 एमिनो एसिड्स नहीं होते, कुछ एमिनो एसिड्स की कमी होती है। अब क्या करें ये? तो प्रोटीन कहां से मिलेगा? मांस खाने से प्रोटीन मिलेगा, है ना। दंगल देखा है ना, मारी छोड़ियां छोड़ों से कम है के। लेकिन क्या होता है, वो फैमिली ऐसी होती है जो वेजिटेरियंस होती हैं, तो जितना ताकत मिलना चाहिए शरीर को उतना नहीं मिल पा रहा था। तो स्पेशली घर के बाहर महावीर फोगाट ने क्या किया, चिकन मटन बना के अपनी बच्चियों को खिलाया था कि मांस खाएंगे तो मांस बढ़ेगा, ताकत आएगी, तो प्रोटीन के लिए। तो इसलिए बेचारों को क्या करना पड़ता है, एनिमल्स को ट्रैप करना पड़ता है। छोटे मोटे इंसेक्ट्स, छोटे मोटे एनिमल्स, उनको ये ट्रैप करते हैं। जैसे देख रहे हैं ये एक छोटा सा इंसेक्ट है, ये वीनस फ्लाई ट्रैप है, है ना। यूं इसका रहता है, जैसे ही कोई आता है इसके अंदर तो ये तुरंत अपने लीफ को बंद करता है झटके से और उसके अंदर ट्रैप करके रखता है जब तक कि इसके खा शरीर के अंदर जितना भी प्रोटीन है उसको अवशोषित ना कर ले। सारा प्रोटीन अवशोषित कर लेता है, उस प्रोटीन से एमिनो एसिड निकाल के अपनी कमी को पूरा करके अपने लिए प्रोटीन बनाता है। फिर इसके बाद ये पत्ती खुल जाता है, ये इंसेक्ट बाहर निकल जाता है। ये है आपका यूलोथ्रिक्स पिचर प्लांट, कलश पौधा, और ये पाप का घड़ा है। इसमें इंसेक्ट एंटर करते हैं, ऊपर से ये कैप है, बंद हो जाता है। बेचारे वो उड़ने की, निकलने की कोशिश करते हैं, निकल नहीं पाते, इसके अंदर ही मर जाते हैं। ये उनके बॉडी से प्रोटीन एब्जॉर्ब कर लेता है और अपने लिए इस्तेमाल करता है। जब ये पाप का घड़ा पूरी तरह से भर जाता है तो ये बेसिकली ना पत्तियों के टिप पर है, है ना, लीफ के टिप पर, तो ये सर के गल के ये कलश गिर जाता है, फिर वहां एक नया पाप का घड़ा, एक नया पिचर आ जाता है, ठीक है। तो वीनस फ्लाई ट्रैप, quaking aspen, red maple या पियोनी, कौन सा ऐसा है? तो अभी बता दिया, ये आप जो देख रहे हैं ये वीनस फ्लाई ट्रैप है। ये देखिए एक छोटा सा फ्रॉग तक को ये ट्रैप कर सकता है और एक बार इसने अगर फ्रॉग को भी ट्रैप कर लिया, अब उसकी हिम्मत नहीं है कि वो इस ट्रैप से, इस जाल से, इस पकड़ से बाहर निकल सके। बिल्कुल ठीक, तो सही आंसर हमारा इसमें क्या हो गया? वीनस फ्लाई ट्रैप। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, which of the following is correct statements regarding photosynthesis and respiration in plants. तो ध्यान दीजिएगा, फोटोसिंथेसिस तो सनलाइट की उपस्थिति में होता है, सनलाइट दिन में ही मिलता है तो फोटोसिंथेसिस सिर्फ दिन में होता है, लेकिन रेस्पिरेशन, सांस लेना देना, ब्रीदिंग, ये तो दिन रात चलता रहता है। हम सोते हो जागते हो, तो ऐसा ही पादपों के साथ भी है, दिन हो या रात हो श्वसन उनका जारी रहता है। तो बताइए सही आंसर क्या हो गया कि respiration taken place during night day whereas नहीं गलत है, both takes place in plants during day time, ये भी गलत है, respiration takes place during night and photosynthesis during day गलत है, both takes place during day and night ये भी गलत है। तो सही क्या होगा भाई? Respiration taken place during night day whereas photosynthesis during day time, है ना। तो नाइट और डे दोनों में रेस्पिरेशन होता है, लेकिन फोटोसिंथेसिस जो होता है वो सिर्फ वो हमारा होता है डे टाइम में। ठीक है, तो सही आंसर हमारा है आंसर नंबर थ्री। ओके, नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किस जलीय जंतु के गलफड़े नहीं होते हैं? किस जलीय जंतु के गलफड़े नहीं होते हैं? तो गलफड़े वो होते हैं जो फिश की कैटेगरी का है, और हमने अभी थोड़ी देर पहले पढ़ा था कि व्हेल जो है ये फिश नहीं है, ये मैमल है। मैमल है तो ये फेफड़ों की मदद से सांस लेते हैं, गलफड़े की मदद से सांस नहीं लेते, यानी इनमें गिल्स नहीं होता, लंग्स होता है। और लंग्स वाले सांस तभी ले पाएंगे जब वो पानी के बाहर होंगे, लेकिन व्हेल तो पानी के अंदर होता है, फिर ये कैसे सांस लेते हैं? तो आपने देखा होगा बीच बीच में व्हेल जो है पानी के सरफेस पर आता है, फिर वो क्या करता है, एक बहुत बड़ी और लंबी सांस लेता है और फिर पानी के अंदर चला जाता है। घंटों ये फिर एक बार इसने अगर सांस ले ली तो वो घंटों पानी के अंदर रह सकता है, इसलिए इसको बार-बार जल्दी-जल्दी पानी के सरफेस पर आने की जरूरत नहीं होती। लेकिन ध्यान रखिएगा, डॉल्फिन्स भी जो पानी के ऊपर जंप लगाते हैं तो वो कोई कलाबाजी नहीं दिखा रहे हैं, है ना। हम मान लेते हैं कि वो कलाबाजी का एक हिस्सा है, लेकिन वो कोई कलाबाजी नहीं दिखा रहे, ये उनकी मजबूरी है। अगर वो पानी के अंदर लंबे समय तक रहेंगे तो वो दम घुट जाएगा उनका भी, क्योंकि वो भी पानी के अंदर सांस नहीं ले पाएंगे। मैमल्स हैं, स्तनपायी हैं, सांस लेने के लिए उनको हवा में आना पड़ेगा, तो जब वो जंप लगाते हैं ना तो सांस ले लेते हैं। व्हेल भी जब ऊपर आती है तो वो प्रदर्शनी करने के लिए नहीं आती कि देखो मैं कितना लंबा चौड़ा भारी भरकम हूं, और वो सर के ऊपर से ऐसा फाउंटेन जैसा पानी निकालती है, वो दिखाने के लिए नहीं आता, मजबूरी है, वो ऊपर आता है सांस लेने के लिए। ठीक है, तो इसका सही आंसर हमारा क्या हो गया, व्हेल।
नेक्स्ट, स्वपोषी पोषण के लिए आवश्यक पदार्थ है। स्वपोषी यानी ऑटोट्रॉप्स। तो जो भी ग्रीन प्लांट्स होते हैं ये ऑटोट्रॉप्स होते हैं। क्यों होते हैं ऑटोट्रॉप्स? क्योंकि ये फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस के द्वारा अपना भोजन खुद बना लेते हैं। तो फोटोसिंथेसिस करने के लिए इनको क्या चाहिए? CO2 चाहिए और वाटर चाहिए, बिल्कुल सही। क्लोरोफिल भी चाहिए। देखिए अभी जैसे कहा फंगस एक पादप है लेकिन उसमें क्लोरोफिल नहीं है, तो बेचारा अपना खाना खुद नहीं बना पाता, तो वो मरे गड़, गले सड़े चीजों से अपना पोषण लेता है। सूरज की रोशनी, सूर्य का प्रकाश भी चाहिए, क्लोरोफिल उसी, देखो ऊर्जा हम ना तो बना सकते हैं ना बिगाड़ सकते हैं। उष्मागतिकी यानी थर्मोडायनामिक्स का ये प्रथम नियम है, the first law of thermodynamics, जिसे हम कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी के तौर पे भी जानते हैं, जो ये कहता है energy can neither be created nor be destroyed but can be transform from one form to another. यानी ऊर्जा को ना हम बना सकते हैं ना ही ऊर्जा का हम विनाश कर सकते हैं, लेकिन ऊर्जा का रूपांतरण कर सकते हैं, यानी उसे एक रूप से दूसरे रूप में बदल सकते हैं। तो पादप वर्ग जो है वो प्रकाश संश्लेषण या फोटोसिंथेसिस की मदद से खाना बनाता है। बेसिकली उसके अंदर वो क्या करता है, केमिकल एनर्जी को स्टोर कर रहा है, क्योंकि केमिकल बॉन्ड के रूप में वो केमिकल एनर्जी को स्टोर कर रहा है, लेकिन एक एनर्जी बना नहीं सकता, ये सिर्फ मॉडिफाई कर सकता है। तो कौन सा एनर्जी को मॉडिफाई कर रहा है? यह है सोलर एनर्जी जो सूरज की रोशनी से उसको मिल रहा है, तो ये भी चाहिए। इसका मतलब हमारा इसका सही आंसर हो गया उपरोक्त सभी, तभी हमारा खाना फोटोसिंथेसिस के द्वारा हरे पादप बना पाएंगे। ठीक है, और ये जो हमने क्लास के स्टार्टिंग में डिस्कस किया था, जो भी बंधु हमसे नए जुड़े हैं उनके लिए फटाफट से बता दूं कि राइस स्मार्ट का Android app Google Play Store पर अब अवेलेबल है। जल्दी से जाएं, वहां सर्च करें rice smart government exam preparation app, download करें। आपको यहां फायदा क्या मिलेगा तो हम देख लें जरा फटाफट। तो डेली आपको थ्री आवर्स की लाइव क्लासेस मिलेगी, रिकॉर्डेड क्लासेस नहीं मिलेगी। कई ऐप पर आपको रिकॉर्डेड क्लास दी जाती हैं पहले, प्री रिकॉर्डेड क्लासेस, जी नहीं, ये लाइव क्लासेस होंगी। स्टडी मटेरियल जो बहुत ही बेस्ड ऑन प्रीवियस कॉन्सेप्ट्स और नॉलेज के किस तरह के पेपर आए नहीं आए उनके मदद से बनाया गया है। डेली क्लास टेस्ट होगा, वीकली असेसमेंट होगा, मंथली एग्जाम बेस्ड टेस्ट होंगे, सेमेस्टर टेस्ट होगा, डाउट क्लियरिंग, ये बहुत जरूरी है। हम पढ़ा तो लेते हैं, जैसे देखो क्या होता है कि मार्केट में जब हम कोई प्रोडक्ट खरीदने जाते हैं, कोई खासकर इलेक्ट्रॉनिक्स का या ऐसा कोई गैजेट्स हम लेते हैं, तो हम ये भी ध्यान में रखते हैं कि क्या ये कंपनी सर्विस आफ्टर सेल सही देगी कि नहीं। कि मान लिया कि ऐसा तो नहीं कि खाली सेल कर दिया और बाद में अगर कोई प्रॉब्लम आ गई, हमें कोई दिक्कत आ रही है तो अब उस समय वो हमें सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, तो ये बड़ी मुश्किल हो जाती है उस समय हमारे लिए। तो यहां पर भी क्या है कि जैसे हमारी क्लास हो गई, अब आपको ये दिक्कत आएगी कि सर क्लास तो ले ली हमने, लेकिन अब ये डाउट आया, ये डाउट कैसे हम और किसके साथ डिस्कस करेंगे। तो एक डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशन भी आपको यहां पर मिलेगा, जहां टीचर लाइव आपसे कनेक्ट होंगे और आपके डाउट्स को क्लैरिफाई करेंगे। और जेनरिक टॉपिक वीडियोस भी होंगे, यानी कुछ ऐसे कॉमन टॉपिक वाले जहां पर बच्चों को थोड़ा मुश्किल फेस करना पड़ता है, वैसे वीडियोस भी आपको मिलेंगे, ताकि आप चैप्टर शुरू होने से पहले, सब्जेक्ट शुरू होने से पहले अपने कॉन्सेप्ट को क्रिस्टल क्लियर कर लीजिए। और जब आप इस कंप्लीट एसएससी सॉल्यूशन बैच में अपने आप को इनरोल करेंगे तो वहां एक और खुशखबरी आपको मिलेगी। अगर आप अप्लाई करते हैं एक कोड जो है के आर फाइव हंड्रेड, इस कोड को अप्लाई करते ही आपको एक बेहतर इनॉग्रल डिस्काउंट मिलेगा, एक वेलकम डिस्काउंट हमारी तरफ से आपको मिलेगा। तो जल्दी से जल्दी डाउनलोड कीजिए ऐप, एनरोल कीजिए, कंप्लीट एसएससी सॉल्यूशन बैच को यूज कीजिए के आर फाइव हंड्रेड कोड, और इस सूचना को, इस इंफॉर्मेशन को, इस खुशी को अपने दोस्तों के साथ भी बांटिए। और फिलहाल मैं के राहुल आपसे लेता हूं विदा। आप लोग अपनी अपनी पढ़ाइयों में व्यस्त रहिए, मस्त रहिए। नमस्कार।